चुनावी रनभेरी बजने में अब चंद दिन ही बचे हैं चुनावायो कभी भी तारीखों का एलान कर सकता है। प्रियंका गांधी ने जब रोडशोज से चुनावी शंकनाद किया तो सपा से लेकर बसपा और बीजेपी तक बॉखला उठे। फिर उत्तर प्रदेश में डेरा जमाने वाली हैं जिसमें वो बीजेपी और सपा बसपा के बागियों को साध कर कॉंग्रेस का कुन्बा बढ़ाने की कोशिश करेंगी। कहा जा रहा है कि वो प्रदल राजबहिया समेत कई छोटी पार्टियों से मुलकात करेंगी। आपको बता दें कि एक बार पहले भी वो राजबहिया की पार्टि जनसत्ता दल के नेता, अक्षे प्रताप सिंग, बीजेपी से नाराज चल रही अपना दल की नेता, अनुप्रिया पटेल और पीस पार्टि के नेता अयूबंसारी से भी मिल चुकी हैं। पीस पार्टि से तो गड़ बंदन पर मुहर लग चुकी है लेकिन अब प्रियंका का फोकस बाके दलों को भी साथ लाना है, जिसके लिए वो अब मेराथन बैचके करने वाली है, अगर प्रियंका इस कोशिश में काम्याब हो गई, तो इस से कॉंग्रेस को फाइदा और यासी हवा चल रही है, उससे साफ है कि इस चुनाव में छोटी पार्टियां एहम भूमिका निभाने वाली है, इस बार गठबंदन से ही पार्टियों का गेम बनेगा, ऐसे में कॉंग्रेस दूसरे दलों के साथ से बीजेपी और सपा बसपा का खेल विगारने की तैयारी म अब देखना होगा कि क्या प्रियंका के प्लान से कॉंग्रेस लहरा पाएगी जीत का पर्चम, डिवी लाइव की रिपोर्ट